आपका स्वागत अविनंदन मेरे इस प्रोग्राम खेल ग्रहों का में आज हम बात करें रासी फल 2019 में वरस रासी की हैज़ पोजिशन कैसी रहेगी सबसे बड़ा सुक है सारीरिक सुक अता सरीर का सुक अगर सरीर स्वस्त है तो आप हर चीज़ का भोग भोग सकते हैं आप अच्छी विदेश यात्राइं कर सकते हैं आप अपने जीवन की सारी सुक सुविदाओं का आनन ले सकते हैं आप गरस सुक का आनन ले सकते हैं बच्चों के साथ में खेल सकते हैं लेकिन यदि सरीर ही स्वस्त नहीं है तो ना तो आप पैसा कमा सकते हैं, ना आप सामाजिक सरोकार रख सकते हैं, ना आप सारे सुक भोग सकते हैं. तो सबसे पहले इस्तिती के वरस रासी के लिए रासी से एड़ था उसमें सनी है, वरस के प्रार्म महीं, तो 26 अक्टूबर 2017 से 24 जनवरी 2020 तक आपको सनी का ढहिया रहेगा, और सनी इस्पेसली पाओं पर चोड़ देने का काम करता है, गुटनों की चोड़ देने का काम करता है, या सिर पर चोड़ देता है, और ऐसी इस्तिती कर देता है, का आप जीवन भर कोईन कोई आपके लिए निसानी मिल जाए, या इसकार का निसान आपको लग जाए, इसकार हो जाए, अब इस समय, सनी अपनी थर्ड दस्ती से कुंडली में 10 ताउस को देखेगा, कुंडली में 2 आउस को देखेगा, और आपकी रासी कुंडली में 5 ताउस को देखेगा, तो second house है आपके खांदान वालों का, second house है आँख का और second house साथ में ले सकते हैं आप कोई इन कोई चीज में clot से related अता या तो वाणी से समझने प्रॉलम हो दांतों से related आपको कोई प्रॉलम हो या कोई बीमारी हो, दांत निकलवाने पड़े या दात सड़ जाएं, ऐसी situation आ सकती है, इस और आपको बहुत ज़्यादा careful रहना है सनी कुंडली में फिफ्ट आउस को देखता है, फिफ्ट आउस पर सनी की पाप दरस्ती होने से व्यक्ति को blood पैसल से related problem हो सकती है, उसको लखवे से related problem हो सकती है और सनी का ढहिया या सनी की सड़ सती, व्यक्ति को addiction की तरफ ले जाती है, कोईन कोई नसे पते की आदत लगवा देती है और जब भी आपको इन अशा करेंगे, तो लीवर से related problem आपको जरूर परिशान करेंगी अब बात करते हैं राहू की, तो राहू कुंडली में, रासी कुंडली में थड़ा उस पर सबसे अच्छी पोजिशन पर है और 24 जनवरी को शनी भी चेंज हो जब हो जाएंगे, तो और ज़्यादा better पोजिशन आएगी 2019 में, जो मेरी बैन है, संतान से related प्लान करना चाती है, संतान से related कोईन को इनके दिमाग में कामना है वो कामना पूरी होने के योग हैं, लेकिन 2019 में स्वास्ति को लेकर के ज़्यादा careful भी रहना पड़ेगा ब्रस्पति बहुत अच्छी पोजिशन में है, financially भी situation ठीक रहेगी, जीवन साथी का आपको प्यार भी मिलेगा उसके बावजूद भी, यदि आप संतान पाना चाते हैं, तो थोड़ा सा medically अपने आपको control में रखेगा आप समय समय पर जाच करवाते रहे हैं, जिन जातकों की साधी नहीं हुईंगे आपके अपने परिवार वाले यदि खुश हैं तो साधी में उस समारों में उस फंक्शन में चार चांद लग जाते हैं 2019 में आपको इस्पेश ली अपने गोटनों पर और कोईन कोई चोट या दुरगटना से रेटेट जादा केरफूल रहना है जादा सावदान रहना है इतनी बात मैं आपको बता सकता हूँ कि कुछ विशेश समय आपको ज़्यादा केरफूल रहना है वो टाइम डेट आप नोट कर लीजे जो वरसरासी के जातक हैं वे 22nd October 19 से 26th November 19 तक बहुत ज़्यादा केरफूल रहेंगे ये समय आपको कोई चोड दुरगटना या हैल्ज लेटेट बहुत बड़ी प्रॉलम द तक आपको अपनी संतान के हेल्थ पर भी ज़्यादा केरफूल रहना पड़ेगा उन पर भी ज़्यादा ध्यान रखना पड़ेगा तो यह थी हेल्थ पोजिशन हम समय समय पर आपको आपकी रासे से समंदित और भी जो जानकारिया हैं और भी जो आपको नुस्के हैं या और भी केरफूल रहने के तरीके हैं, आपके जीवन को बहुत अच्छा बनाने के लिए उज्वल बनाने के लिए जो भी तरीके हो सकेंगे, वो हम आप तक पहुचाते रहेंगे, तब तक स्वस्त रहिए, प्रसंद रहिए, अपना ख्याल रखिए, नमस्कार.